नमस्कार, आप देख रहे हैं next9political byte, मैं हूं आपके साथ सिराज। विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख और बिहार सरकार के पूर्व मंत्री Mukesh Sahni ने बड़ा खुलासा किया है। रविवार को उन्होंने मीडिया कर्मियों से बातचीत करने के दौरान उन्होंने कहा कि वह लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। बताते चलें कि लोकसभा चुनाव नहीं लड़ने के पीछे अब कई कारण नजर आ रहे हैं। Mukesh Sahni ने एक और बड़ा बयान दिया, जिससे ऐसा लग रहा है कि चुनावी गठबंधन के पीछे सीएम और डिप्टी सीएम पद की डील हुई है। बताते चलें कि Mukesh Sahni ने कहा कि Tejashwi Yadav ने यह साफ किया है कि हमारे गठबंधन की डील विधानसभा के लिए है। उन्होंने कहा कि तेजस्वी सीएम बनेंगे और हम डिप्टी सीएम बनेंगे। उन्होंने कहा कि वह चुनाव नहीं लड़ेंगे, तीनों सीटों पर उनके उम्मीदवार होंगे। वीआईपी प्रमुख ने कहा कि बिहार में सरकार बनी तो निषाद समाज को आरक्षण मिलेगा। उन्होंने कहा कि हमारे पिता मछली मारते थे, अगर एक दिन मछली ना मार पाए तो खाने को नहीं होता था। उन्होंने कहा कि हम समस्या को दूर करने के लिए निकले हैं। आगे बातचीत में Mukesh Sahni ने कहा कि मैंने दिसंबर में अमित शाह से मुलाकात की थी, निषाद समाज को आरक्षण देने पर सहमति बनी, लेकिन ऐन वक्त पर नीतीश कुमार भी साथ हो गए और मुझे भाव नहीं दिया गया। उन्होंने बीजेपी पर हमला बोला, कहा कि तानाशाही की सरकार है। Mukesh Sahni ने कहा कि 10 साल घूम कर जो है थक गए, लेकिन फायदा नहीं हुआ तो नया ठिकाना देखा। बता दें कि Mukesh Sahni की पार्टी वीआईपी इस बार महागठबंधन के साथ लोकसभा चुनाव लड़ेगी। आरजेडी ने अपने कोटे से 3 सीट गोपालगंज, पूर्वी चंपारण और झंझारपुर दी है। पहले यह लग रहा था कि एक सीट पर Mukesh Sahni ही जो है खुद चुनाव लड़ेंगे। अब जो है ये खुलासा हो चुका है कि Mukesh Sahni लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। फिलहाल जिस तरीके से Mukesh Sahni लगातार इस बात का दावा कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो गठबंधन हुआ है, जो इंडिया गठबंधन के साथ Mukesh Sahni मिले हैं, ये बिहार चुनाव को देखते हुए किया गया है। 2025 में विधानसभा का चुनाव है और ऐसे में अगर बिहार में आरजेडी की सरकार बनती है तो Mukesh Sahni Deputy CM बनने का दावा कर रहे हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।